हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे the Hindu booster series, और इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे ट्रिपल तलाक का जो बर्निंग टॉपिक है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और इस सीरीज़ के थ्रू आप RC, verbal ability, grammatical concept, descriptive part, current affairs part, reading skills और इंटरव्यू स्किल्स, ये सारी चीज़ें अपनी स्ट्रेंथन कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को आप सीख सकते हैं एक ही वीडियो क्लासेस के through. Reading comprehension, verbal ability, grammatical concept, descriptive part, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव जो होता है SSC में और बैंकिंग एग्जाम्स में उसके फैक्ट्स आपको यहाँ से काफ़ी मिल सकते हैं। करंट अफेयर्स आपका क्लियर होगा, रीडिंग स्किल्स आपकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकती हैं इस वीडियो क्लास से। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये पूरी सीरीज़ है और इसके प्रीवियस जो वीडियो क्लासेस हैं जो मैंने अपलोड किए हैं इस कोर्स में, उनको भी आप ज़रूर देखें और डेफिनेटली इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। देखिए, ये ये है ट्रिपल तलाक इज़ क्रिमिनल ऑफेंस। ट्रिपल तलाक क्या है? जैसे मोमडन्स में आपने सुना होगा कि जो मैरिड कपल्स होते हैं वो यदि तलाक देना चाहते हैं अपनी वाइफ को तो वो तीन बार तलाक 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 बोलते हैं और उनका तलाक हो जाता है। तो ये जो कस्टम था इसको अब ख़त्म किया जा रहा है और इसको सुप्रीम कोर्ट ने गलत माना है, इमोरल माना है माना है इलॉजिकल माना है और पूरी तरीके से गलत माना है माना है। तो इसको अब देश से ख़त्म किया जा रहा है क्योंकि ये एक गलत प्रथा है। ठीक है, उसी को हम बोलते हैं ट्रिपल तलाक। तो ट्रिपल तलाक को अब और आज के बाद से एक क्रिमिनल ऑफेंस माना जाएगा। ठीक है, एक आपराधिक मामला इसको माना जाएगा, एक अपराध इसको माना जाएगा। तो यहां से आप देख सकते हैं the new law has safeguards including bail to the accused before the start of the trial. देखिए, जिस व्यक्ति के ऊपर आरोप लगा है, जिस व्यक्ति ने अपनी वाइफ को तलाक दिया है, उसके पास भी उसको ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट उसको जेल हो जाएगी, उसको ट्रायल का एक मौका दिया जाएगा कि ये जो केस जो है वो फेयर है या नहीं। ठीक है, तो उसके लिए भी कुछ सेफ गार्ड्स और कुछ पर्टिकुलर पैरामीटर्स डिफाइन किए गए हैं। तो एकदम से उसको जेल नहीं होगी, पहले उसका ट्रायल होगा और उसके लिए भी, हस्बैंड के लिए भी इसमें सफिशिएंट प्रोविजंस किए गए हैं। तो इसको हम पढ़ेंगे। ठीक है, बेल का अर्थ होता है जमानत, अक्यूज्ड का अर्थ होता है एक ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ है। अक्यूज्ड, अक्यूज्ड ये क्या है? ये एक एडजेक्टिव है जिसमें ईडी फॉर्म होती है। वर्ब में जब हम ईडी लगा देते हैं तो वो बन जाता है एडजेक्टिव। तो अक्यूज्ड का यहां पर मतलब होगा कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ है। बेल का अर्थ होता है जमानत। सेफ गार्ड मतलब उसको प्रोटेक्ट किया गया है लॉ के अंतर्गत, हस्बैंड जो है उसको प्रोटेक्ट किया गया है ताकि उसको किसी गलत केस में या गलत तरीके से फंसाया नहीं जा सके। तो जेल होने से पहले उसके ऊपर एक प्रॉपर ट्रायल होगी और उसके बाद उसके उसके उसको जेल भेजा जाएगा या जो भी सजा कोर्ट सुनाएगा वो उसमें होगा।
तो यहाँ से हम देखते हैं the union cabinet on Wednesday cleared an ordinance that makes talaq a biddat और instant triple talaq a criminal offence that will attract a maximum jail term of 3 years. इसमें सजा का प्रावधान है, इसमें 3 साल की सजा दी जाएगी और मोमडन कम्युनिटी में इसको तलाक ए बिद्दत हम बोलते हैं, ठीक है। तो इंस्टेंट ट्रिपल तलाक जो है उसको अब खत्म किया जा रहा है और 3 साल की इसमें सजा दी जाएगी। President Ramnath Kovind later in the day gave his assent. Assent का अर्थ होता है अपना एग्रीमेंट देना, अपनी सहमति देना, अपना कंसेंट देना, ठीक है। तो इसको प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने इसको गलत माना है और इसको अपना असेंट दे दिया है कि ट्रिपल तलाक की जो प्रथा है वो पूरी तरीके से खत्म अब हो जाएगी। The new law however incorporates safeguards, मतलब उसमें कुछ सेफगार्ड्स भी रखे गए हैं। ऐसा नहीं है कि कि लड़की को या वाइफ को या महिला को सारे अधिकार दिए गए हैं। इसमें हस्बैंड या उनका उनका जो मेल काउंटर पार्ट है उसको सेफ गार्ड किया गया है, उनको प्रोटेक्ट किया गया है, ठीक है। तो ये हम सारा पढ़ेंगे और यहाँ थोड़ा सा हम देखते हैं कि क्या है इसमें की प्रोविजंस, मतलब मेन मेन चीजें इसकी क्या हैं। बेल प्रोसेस क्या रहेगा, जो जमानत का प्रोसेस रहेगा वो क्या रहेगा। While the proposed law will remain non bailable, bail cannot be granted at the police station. The accused can approach a magistrate for bail even before the trial. जब उसकी ट्रायल शुरू होगी कोर्ट में तो उससे पहले वो मजिस्ट्रेट को अप्रोच कर सकता है और बेल के लिए उनसे रिक्वेस्ट कर सकता है कि उसको जमानत दी जाए, उसको माफ़ किया जाए और आइंदा से वो ऐसा काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये सही है, इसमें की प्रोविजन यही है कि वो मजिस्ट्रेट को ट्रायल से पहले अप्रोच कर सकता है और वहां पर सेटलमेंट हो सकता है। अब देखिए यहां पर the Muslim women protection of rights on marriage bill, ठीक है, makes instant triple talaq illegal and imposes a jail term of up to 3 years. Imposes का मतलब लगाना, उसके ऊपर एक आ, एक सजा उसको दी जा सकती है जिसमें उसको 3 साल तक की सजा दी जा सकती है और इसको इलीगल माना गया है। इंस्टेंट ट्रिपल तलाक जो है उसको इलीगल माना गया है। By the aggrieved alone, by the aggrieved alone मतलब जिसके ऊपर अपराध हुआ है। अग्रीव्ड मतलब जो दुखी है और जो उदास है, जो दुखी है, उसको हम बोलते हैं aggrieved. Police can register the FIR only when a complaint is made by the victim wife और हर ब्लड रिलेटिव्स। देखिए पुलिस जब एफआईआर लिखेगी तो केवल उसी केस में एफआईआर लिखी जाएगी जब या तो वाइफ जो कि विक्टिम है वो शिकायत करे या उनका कोई ब्लड रिलेशन। तो ये इसके की प्रोविजंस हैं।
बेरिंग द हैचेट मतलब हम मामले को सेटल भी कर सकते हैं, हम मतलब हस्बैंड और वाइफ जो है वो मामले को सेटल भी कर सकते हैं। If the offence is compoundable the husband and wife can have a settlement before a magistrate, the case can be withdrawn. मतलब केस जो है वो ख़त्म हो सकता है, समाप्त हो सकता है यदि हस्बैंड और वाइफ वहाँ पर सेटलमेंट कर लेते हैं। मतलब हस्बैंड बोल देता है कि ठीक है मुझसे गलती हो गई और मैंने गलती से ऐसा बोल दिया या मजाक में ऐसा बोल दिया, और वाइफ कहती है कि ठीक है मैंने आपकी गलती माफ़ की, तो वहाँ पर सेटलमेंट हो सकता है और उस केस में फिर वो केस ख़त्म हो जाएगा और उसको कोई भी सज़ा वहाँ पर नहीं मिलेगी। तो इसमें हस्बैंड को पूरी तरीके से प्रोटेक्ट किया गया है ताकि उसको गलत तरीके से उसको फंसाया नहीं जा सके। तो हर तरीके से ये एक बैलेंस्ड एक एक्ट बनाया गया है और बहुत ही अच्छा ये एक एक्ट लाया गया है। आगे हम देखते हैं including a provision for bail to an accused before the start of the trial. तो ये तो हम पढ़ ही चुके हैं कि इसमें एक प्रोविजन किया गया है कि अक्यूज जो है, ठीक है, उसको बेल मिल सकती है ट्रायल से पहले। While instant triple talaq will continue to be a to be a non bailable offence. Instant जो ट्रिपल तलाक है उसको अभी भी नॉन बेलेबल ऑफेंस माना जाएगा। ठीक है, एक तो तलाक ऐसा है कि आपने डिस्कस कर लिया, ठीक है हम तलाक ले लेते हैं, डिवोर्स ले लेते हैं, अलग हो जाते हैं। एक होता है इंस्टेंट ट्रिपल तलाक। तो इंस्टेंट ट्रिपल तलाक जो है वो नॉन बेलेबल है, उसकी जमानत नहीं होगी। ठीक है, the police can not grant bail at the police station. Police station में पुलिस उसको बेल नहीं दे सकती। The accused can approach a magistrate for bail even before trial. Trial से पहले यदि मजिस्ट्रेट से वो अप्रोच कर, करता है तो उसको बेल मिल सकती है। There was an overpowering urgency and a compelling necessity to bring the ordinance as the practice continued unabated despite the Supreme Court's order last year. देखिए यहाँ मैं कुछ आपको ग्रामेटिकल चीज़ें बताऊंगा। ओवर पावर से पहले चूंकि वॉवेल की साउंड आ रही है इसलिए हमने एन लगाया है, तो ये सही है। यदि आप एन हटा देंगे तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो there was an unpowering urgency, एक अर्जेंसी थी इस लॉ को लाने की, एक जरूरत थी, एक अर्जेंसी थी। क्यों थी ऐसा? क्योंकि क्योंकि जो ट्रिपल तलाक का जो कस्टम है वो कंटिन्यू था सोसाइटी में, सुप्रीम कोर्ट के मना करने के बावजूद भी ये कंटिन्यू था, तो इसलिए एक लॉ लाना जरूरी था। अ कंपेलिंग नेसेसिटी, ये कंपेलिंग नेसेसिटी बन चुकी थी। ब्रिंग द ऑर्डिनेंस, ठीक है, ऑर्डिनेंस क्या होता है ये अभी मैं बता देता हूं आपको। As the practice continued unabated, unabated का मतलब होता है जिसकी इंटेंसिटी में कोई कमी नहीं आई, जो जैसा पहले था वैसा ही अभी बना हुआ है, वो उसमें रिडक्शन नहीं है, उसमें कोई कोई डिक्रीज नहीं है, कोई डिक्लाइन नहीं है, उसको हम बोलते हैं अनअबेटेड। ठीक है, ऑर्डिनेंस क्या होता है, ऑर्डिनेंस अपना क्या होता है, देखिए जो लॉ मेकिंग अथॉरिटी जो इंडिया में है, जो डेमोक्रेसी में होती है, वो पार्लियामेंट होती है, और पार्लियामेंट केवल उसी समय लॉ बना सकती है जब वो सेशन में होती है। पार्लियामेंट के कुछ सेशंस चलते हैं, और जब मैं सेशन में नहीं है, सपोज पार्लियामेंट सेशन में नहीं है और लॉ बनाना जरूरी है, तो प्रेसिडेंट क्या करता है, गवर्नमेंट एक ऑर्डिनेंस निकालती है और उस पर प्रेसिडेंट का अप्रूवल ले लेती है। ठीक है, तो इसको आप एक टेम्परेरी लॉ बोल सकते हैं ऑर्डिनेंस को। तो union law minister Ravishankar Prasad told reporters. ठीक है, यहां तक हम सारा पढ़ चुके हैं। और ट्रिपल तलाक क्यों जरूरी था, इसका, इसका लॉ बनाना क्यों जरूरी था, ये मैंने पूरा आपको बता दिया है यहां पर। आगे हम देखते हैं, he said 201 cases had been reported from across the country after the Supreme Court banned triple talaq in August 2017। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल तलाक को बैन कर दिया था अगस्त 2017 में, उसके बावजूद भी 201 केसेस रजिस्टर्ड हुए थे। तो इसका मतलब ये है कि लोग अभी भी इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू कर रहे थे और इसको गलत नहीं मान रहे थे, तो इसलिए लॉ लाना जरूरी था। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर जो वर्ड यूज हुआ है वो हुआ है कंपेलिंग नेसेसिटी एंड अर्जेंसी, ये इस तरह के वर्ड यहाँ पर यूज हुए हैं। Triple talaq in August 2017, since January 2017 430 cases had been reported until September 13 this year. देखिए नंबर ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे थे, ठीक है, तो इसलिए इसमें इसको जल्दी से लाना जरूरी था। What is important is that the practice of triple talaq continues in spite of the Supreme Court having annulled it and the Lok Sabha having passed a bill that is pending in the Rajya Sabha. यहां पर एक ग्रामर का कॉन्सेप्ट आया है। ग्रामर का कॉन्सेप्ट परफेक्ट पार्टिसिपल उसको बोलते हैं हम, और इसमें हम हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। परफेक्ट पार्टिसिपल का मतलब है ये किसी नाउन के लिए आता है। पार्टिसिपल जो होता है एक एडजेक्टिव होता है, किसी नाउन की विशेषता बताता है। तो नाउन क्या है यहाँ पर? सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि हैविंग एनल्ड, इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट इस चीज को खत्म कर चुका था। परफेक्ट पार्टिसिपल हम लगाते हैं जब कोई काम खत्म हो चुका हो। तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में हम बोल रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट एक नाउन है, तो इसीलिए ये एडजेक्टिव हुआ, पार्टिसिपल हुआ। लेकिन चूंकि इसमें हैविंग प्लस वी थ्री आ रहा है, हैविंग के साथ हम एनल्ड लगा रहे हैं, तो इसलिए इसको हम परफेक्ट पार्टिसिपल बोलते हैं। इसमें इसका मतलब होता है कि कोई काम पास्ट में फिनिश हो चुका था। यहां पर हमने लोकसभा के बाद हैविंग पास लगाया है, तो इसका मतलब है कि लोकसभा ने ये बिल पास कर दिया था, उसके बावजूद भी केसेस रजिस्टर्ड हो रहे थे ट्रिपल तलाक के, तो इसलिए लॉ बनाना जरूरी था।
बिल क्या होता है? बिल होता है एक सिंपल सा प्रपोजल। जैसे आप किसी चीज़ की तैयारी करते हैं, किसी चीज़ को अरेंज करते हैं, तो आप सबसे पहले उसको उसको एक कागज़ पर लिख लेते हैं, उसकी एक प्लानिंग बनाते हैं, एक प्रपोजल बनाते हैं, तो वो होता है बिल। बिल का मतलब है सिंपल एक ड्राफ्ट या प्रपोजल, ठीक है। ऑर्डिनेंस क्या होता है? एक टेम्परेरी लॉ होता है, क्योंकि क्योंकि पार्लियामेंट लॉ नहीं बना सकती। पार्लियामेंट लॉ इसलिए नहीं बना सकती क्योंकि वो सेशन में नहीं है। जब वो सेशन में होगी तभी उसके ऊपर लॉ बन पाएगा, ठीक है। और लॉ अगर बनाना जरूरी है और पार्लियामेंट सेशन में नहीं है तो गवर्नमेंट एक ऑर्डिनेंस पास करती है, उस पर प्रेसिडेंट का अप्रूवल लेती है और वो एक लॉ बन जाता है। वो एक टेम्परेरी लॉ रहता है, जब तक उसको पार्लियामेंट से अप्रूवल नहीं मिल जाता है तब तक वो एक टेम्परेरी लॉ रहता है। We, we all have the evidence and a series of papers in this regard, Mister Prasad said. Mister Prasad जो हैं, रविशंकर प्रसाद, ये हैं यूनियन लॉ मिनिस्टर, ठीक है। The law minister attack the Congress. देखिए एक चीज यहां पर मैं आपको बता देता हूं, एक ग्रामर का कॉन्सेप्ट आ रहा है यहां पर। The law minister attacked, attacked के बाद जब अटैक का प्रयोग वर्ब की तरह होता है तो इसके बाद हम कोई प्रपोजिशन नहीं लगाते, लेकिन जब अटैक का प्रयोग नाउन की तरह होता है, जैसे an attack, an attack on India, an attack on my integrity, जब अटैक का प्रयोग नाउन की तरह होता है तो इसके बाद आप प्रपोजिशन ऑन लगा सकते हैं, लेकिन वर्ब की तरह जब होता है तो इसके बाद आप कोई भी प्रपोजिशन नहीं लगाते हैं, ठीक है। इसको ध्यान रखना जरूरी है क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट है। The law minister attack the Congress saying it was not supporting the bill pending in the Rajya Sabha because of vote bank pressures. He also appealed to Congress leader Sonia Gandhi, BSP chief Mayawati and Bengal chief minister Mamata Banerjee to support it in the next parliament session. ठीक है, गवर्नमेंट ने आ, सभी पार्टी से बोला है कि इसको सपोर्ट करें, ये गलत चीज है और इसको हम अप्रूव करना चाहते हैं, इसके ऊपर हम एक एक्ट बनाना चाहते हैं। तो ये इसका मतलब है। और अब यहाँ पर हम सारी वोकेबलरी यूज कर, जो इसमें यूज हुई है उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ऑफेंस क्या होता है? ऑफेंस एक क्राइम होता है, कोई भी अनलॉफुल एक्टिविटी होती है उसको हम ऑफेंस बोलते हैं, क्रिमिनल ऑफेंस, ठीक है। बेल क्या होता है? बेल एक जमानत होती है जिसमें जो मुजरिम होता है वो कोर्ट से बोलता है कि ठीक है मुझे माफ़ किया जाए, मेरे को जमानत दी जाए, मैं गारंटी दे रहा हूँ, मैं एक सिक्योरिटी रख रहा हूँ आपके पास, और यदि आइंदा ऐसी मैं गलती करूँ तो मुझे माफ़ नहीं किया जाए, वो होता है बेल, ठीक है। अग्रीव्ड जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति विक्टिम है, जिसके ऊपर कोई अपराध हुआ है, जो दुखी है, प्रताड़ित है, वुंडेड है, डिस्ट्रेस है, दुखी है, उसको हम बोलते हैं अग्रीव्ड। असेंट का अर्थ होता है अग्री, ठीक है। इसके लिए एक वर्ड और है एक्यूइस। सेफ गार्ड का अर्थ होता है प्रोटेक्शन या शेल्टर भी हम इसको बोलते हैं, शेल्टर।
नॉन बेलेबल मतलब जिसकी जमानत नहीं हो सकती, नॉन बेलेबल ऑफेंस मतलब जिसकी जमानत नहीं हो सकती। ऑर्डिनेंस क्या होता है? एक टेम्परेरी लॉ होता है। अनअबेटेड मतलब जिसमें कोई कमी नहीं आई है, जिसमें कोई कमी नहीं आई है उसको हम बोलते हैं अनअबेटेड। एनल्ड का क्या अर्थ है? एनल्ड का अर्थ होता है डिक्लेयर्ड इनवैलिड, जिसको इनवैलिड माना गया है उसको हम बोलते हैं एनल्ड। और इसका जो एंटोनिम होगा एनल्ड का वो होगा वैलिड। ठीक है, यहां पर इसी पैराग्राफ में से, इसी आर्टिकल में से मैंने स्पॉटिंग करके क्वेश्चन लिए हैं। तो यहां पर आपको एक काम करना है, एक वीडियो को, इस वीडियो को पॉज करना है और 30 या 40 सेकंड में, मैक्सिमम बता रहा हूं मैं आपको, 30 या 40 सेकंड में इन सारे क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। इसके किस पार्ट में एरर है आपको ये बताना है और उसके बाद हम इन, इनके सारे जो आंसर्स हैं वो डिस्कस करेंगे जस्टिफिकेशन के साथ। तो आपको इस वीडियो को पॉज करना है, तीनों क्वेश्चन आप देखिए और तीनों क्वेश्चन के एक मिनट के अंदर आंसर आपके सामने आ जाने चाहिए। ठीक है, तो चलिए आप डिस्कस करते हैं इसके आंसर्स। द यूनियन कैबिनेट सही है, यूनियन कैबिनेट से पहले हम द लगाते हैं तो ये सही है। ऑन वेंसडे, डे से पहले हम ऑन लगाते हैं तो ये सही है। क्लियर्ड सही है, ऑर्डिनेंस से पहले एन लगा हुआ है सही है। दैट मेक्स, ऑर्डिनेंस सिंगुलर है तो इसलिए यहां पर मेक्स लिखा हुआ है, सही है। तलाक बिद्दत और इंस्टेंट ट्रिपल तलाक क्रिमिनल ऑफेंस। देखिए इंस्टेंट ट्रिपल तलाक ऑफेंस जो है ये एक सिंगुलर नाउन है, ठीक है, तो क्रिमिनल ऑफेंस से पहले हम यहां पर लगाएंगे अ क्रिमिनल ऑफेंस। यहां पर, यहां पर आपको क्या लगाना पड़ेगा? ए, ए क्रिमिनल ऑफेंस। ये इसमें गलती है, बाकी सब कुछ इसमें सही है। और इसी तरीके की minor mistakes particularly banking exams में इस तरह की मिस्टेक्स काफ़ी पूछी जाती हैं। ठीक है, क्रिमिनल ऑफेंस, क्रिमिनल ऑफेंस मतलब ऑफेंस नाउन है, क्रिमिनल एडजेक्टिव है। तो एडजेक्टिव और नाउन का जो कॉम्बिनेशन होता है और यदि वो काउंटेबल है तो उससे पहले यहां पर हम आर्टिकल ए और एन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो इसमें किस पार्ट में गलती मानी जाएगी, क्या आंसर होगा आपका? इसका आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। The new law however incorporates, new law singular है तो इधर इनकॉर्पोरेट्स लिखा है हमने जो कि सही है। सेफ गार्ड्स सही है। Including a provision to including, देखिए इसमें क्या गलती निकाली है अब मैं बताता हूं आपको। प्रोविजन, इंक्लूडिंग ए प्रोविजन, किसी चीज के लिए जब हम व्यवस्था करते हैं तो we make provision for something, we make provision for something, तो यहां पर टू के स्थान पर इसमें हम लगाएंगे फॉर और बी इसमें आपका आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड पढ़ते हैं। While instant triple talaq will continue to be a non bailable offence, the police can not grant bail at the police station. Accuse, the accuse क्या, क्या मतलब है? The accused का क्या मतलब है? ये मैंने आपको बताया था कि अक्यूज का मतलब है कि इसमें कोई अक्यूज का मतलब है कि जिस व्यक्ति के ऊपर आरोप लगा हुआ है, एक ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ है। तो इस अक्यूज को आपको चेंज करना पड़ेगा, अक्यूज्ड। The accused मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ है, ठीक है। तो यही इसमें गलती है और सी इसमें आपका आंसर होगा। I hope ये सारी एरर्स आपको अच्छे तरीके से समझ में आई होंगी। अब यहां पर भी आपको 60 सेकंड का टाइम लेना है, मैक्सिमम टाइम 60 सेकंड लेना है और इन दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। आप वीडियो को पॉज कर दें और इसके आंसर्स को ढूंढें। अब हम डिस्कस करते हैं इन क्वेश्चंस को, इनके आंसर्स को और आंसर्स का जस्टिफिकेशन को। देखिए, while instant triple talaq will continue to be a non bailable offence, the police can not grant bail at the police station. The accused, accused तो सही है, can approach a magistrate, he can approach a magistrate, but for what? For what he can approach the magistrate? He can approach the magistrate for bail, not from bail but for bail, ठीक है। तो डी यहां पर आपका सही आंसर होगा। I hope you understand this. इसके आगे हम देखते हैं, he said 201 cases were reported from across the country after the Supreme Court banned triple talaq in August 2017. इस क्वेश्चन, ये काफी ट्रिकी क्वेश्चन है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है और बैंकिंग और SSC एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बहुत ही अच्छा इसमें एक कॉन्सेप्ट, अ, यूज हुआ है। देखिए यहां पर लिखा है हमने बैंड, यहां पर एक वर्ड आया है आफ्टर। तो आफ्टर और बिफोर जो वर्ड हैं ये हम कहां पर यूज करते हैं? जब दो एक्शन होते हैं तो आफ्टर और बिफोर वर्ड हम पास्ट परफेक्ट टेंस में यूज होते, करते हैं। पास्ट परफेक्ट टेंस में क्या होता है कि दो काम होते हैं, ठीक है। तो एक काम जो पहले खत्म हो चुका था उसको हम लिखते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस में, और दूसरे काम को लिखते हैं हम पास्ट सिंपल टेंस में, जिसको हम बोलते हैं we to. तो यहां पर यह है we to band, ठीक है, लेकिन इससे पहले कुछ काम हो चुका था। He said 201 cases were reported from across the country after the Supreme Court banned. Supreme Court के बैन करने के बाद, ठीक है, after the Supreme Court ban, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने किसी चीज को बैन किया लेकिन उससे पहले ये काम हो चुका था।
After the Supreme Court ban triple talaq in August 2017। तो इसमें यहाँ पर वर के स्थान पर हम लगाएंगे had been reported. He said 201 cases had been reported from across the country after the Supreme Court banned triple talaq in August 2017. तो I hope you understand this question. और इस तरीके से यहाँ पर हम एक ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे। हैविंग प्लस वी थ्री जो होता है वो परफेक्ट पार्टिसिपल होता है और इसका मतलब है कि कोई काम खत्म हो चुका है। आ, ये नाउन की विशेषता बताएगा, चूंकि पार्टिसिपल एक एडजेक्टिव होता है इसलिए ये नाउन को क्वालिफाई करेगा। जैसे आप यहां पर देखिए, What is important is that the practice of triple talaq continues in spite of the Supreme Court having annulled it and the Lok Sabha having passed. Supreme Court के बाद आया है हैविंग एनल्ड और लोकसभा के बाद आया है हैविंग पास्ड। ये दोनों ही परफेक्ट पार्टिसिपल के एक एग्जाम्पल हैं। और इसमें देखिए सुप्रीम कोर्ट पहले इसमें एक नाउन की तरह आया है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट एक नाउन की तरह काम कर रहा है और यहाँ पर लोकसभा एक नाउन की तरह काम कर रहा है। तो इसमें हमने एक ग्रामर का कॉन्सेप्ट भी लिया है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो क्लास? इस वीडियो क्लास के बारे में अपना फीडबैक, अपना ऑनेस्ट फीडबैक मुझे आप जरूर दीजिए व्हाट्सएप पर और इन ईमेल आईडी के थ्रू। और इस तरह के thehindu Booster Series के जो दूसरे टॉपिक्स हैं वो अगले वीडियो क्लासेस में आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Till then bye and have an awesome day. Thank you.